नमस्कार, स्वागत है आपका MP News के खास कार्यक्रम में और आपके साथ मैं हूँ नम्रता बुंदेला। और विधानसभा चुनाव संपन्न हो चुके हैं। विधानसभा चुनाव के लिए मतदान संपन्न हो चुका है, लेकिन ईवीएम मशीनों को लेकर मचा घमासान अभी भी जारी है। वहीं जब चुनाव नतीजे आने के पहले ही और चुनाव के दौरान जब कई दिग्गज नेताओं के दौरे मध्य प्रदेश में हो रहे थे तो ऐसे कई बयान सामने आए थे। नेताओं द्वारा कई दौरे किए गए थे जिसमें तरह तरह के बयान दिग्गज नेताओं ने दिए थे जनसभा को संबोधित करने के दौरान। और ऐसे ही कई बयानों के वीडियो जो है सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुए थे, जिनको लेकर सियासी गलियारों में घमासान मच गया था। और इसी बीच अब योगी आदित्यनाथ, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ का एक बयान अभी भी सुर्खियों में बना हुआ है और उससे सियासी गलियारों में घमासान मचा हुआ है। और इसके साथ ही भाजपा पार्टी का इस पर बेहद खतरनाक असर हो रहा है, क्योंकि योगी आदित्यनाथ के इस बयान का जो असर हुआ है उससे भाजपा के नेताओं के दिल को बहुत ठेस पहुँची है और इसी से आहत होकर वो पार्टी को इस्तीफा देने का सिलसिला जो है अब भाजपा पार्टी में शुरू हो चुका है। हमारे संवाददाता संदीप इस वक्त हमसे जुड़े हुए हैं। संदीप, बताइए कि योगी आदित्यनाथ के इस बयान का क्या असर हुआ है भाजपा पार्टी पर, और सुना जा रहा है कि कई अल्पसंख्यक अधिक पदाधिकारियों ने इस बयान से आहत होकर इस्तीफे देना भी शुरू कर दिए हैं, तो कौन-कौन से उनके नाम सामने आए हैं जिन्होंने इस्तीफे दिए हैं?
जी देखिए कि मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव के दौरान जब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जब स्टार प्रचारक की भूमिका में मध्य प्रदेश में चुनाव प्रचार के लिए भाजपा को मजबूत बनाने आए थे, तो उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कई ऐसे बयान दिए हैं जिससे उन्होंने सीधे सीधे और साफ तौर पर कांग्रेस को निशाना बनाया। लेकिन वहीं उनका एक बयान जो था वो उन्होंने ये बयान दिया था indore में एक जनसभा को संबोधित करते हुए एक नंबर विधानसभा क्षेत्र में, और ये ये जो सभा थी जो भाजपा के प्रत्याशी सुदर्शन गुप्ता उनके पक्ष में उन्होंने सभा को करते हुए संबोधित करते हुए एक बयान दिया था कि अगर कांग्रेस को अली पसंद है तो हमें जो है बजरंग बली पसंद है। यानी कि साफ तौर पर उनका कमलनाथ को जो कमलनाथ का जो एक वीडियो वायरल हुआ था उसको लेकर योगी आदित्यनाथ ने यह बयान दिया था और उसमें उन्होंने कहा कि अगर कांग्रेस को अली पसंद है तो भाजपा को बजरंग बली पसंद है। तो इससे कहीं ना कहीं जो है जो अल्पसंख्यक नेता है भाजपा, उनको निराशा मिली है इससे और वो नाराज़ नज़र आ रहे हैं। और उन्होंने अब जो है मतदान खत्म होने के बाद भाजपा से यानी कि पार्टी से किनारा करना शुरू कर दिया और जिसका असर आज indore में बड़े पैमाने पर देखने को मिला। यहाँ पर अब बात की जाए indore की, तो indore के जो अल्पसंख्यक जो नेता है उनके करीब आठ ऐसे पदाधिकारी हैं भाजपा के, उन्होंने सीएम योगी आदित्यनाथ के बयान से निराश होकर जो है इस्तीफा सौंप दिया है भाजपा को। तो कहीं ना कहीं पे ये जो एक तरीके का इस्तीफे की जो बाढ़ सी आई है करीब, क्योंकि एक ही बार में आठ पदाधिकारियों का इस्तीफा देना ये कहीं ना कहीं भाजपा के लिए बड़ा नुकसान का विषय है। ऐसे में इसे लेकर indore ही नहीं बल्कि प्रदेश भर में जो है राजनीति में हड़कंप मच गया और साफ तौर पर indore की सियासत की बात करें तो यहाँ पर और भी ये कहा जा रहा है और ये सुनने भी आया जा रहा है, सियासी गलियारों में लगातार चर्चाएं हैं कि आने वाले दिनों में और भी अल्पसंख्यक नेताओं के जो हैं इस्तीफे की और भी बाढ़ आ सकती है या फिर अल्पसंख्यक समुदाय के जो लोग हैं वो भाजपा से कहीं ना कहीं किनारा कर सकते हैं। हालांकि इस पर जो आ, भाजपा नगर अध्यक्ष का रुख जानना चाहा, यानी भाजपा पार्टी का रुख जानना चाहा, तो उन्होंने इस पर स्पष्टीकरण देते हुए इसको, इस बात को खारिज करते हुए कहा है कि जो अल्पसंख्यक पदाधिकारी है उन्होंने भाजपा सीएम योगी आदित्यनाथ के बयान से नहीं बल्कि आपसी गुटों की जो है उनमें प्रतिस्पर्धा का दौर है और जो आपसी विवाद है उसको लेकर कहीं ना कहीं उन्होंने इस्तीफा दिया। तो साफ तौर पर ये भले ही उन्होंने किसी भी वो कारण को लेकर इस्तीफा दिया, लेकिन जिस तरीके से अल्पसंख्यक जो मोर्चा है उसके पदाधिकारियों का बयान आया तो उन्होंने भी साफ तौर पर यह बात कही है कि जिस तरीके से madhya pradesh में भाजपा ने विकास के एजेंडे को लेकर चुनाव की चुनाव लड़ने की बात कही थी, लेकिन जो सीएम योगी आदित्यनाथ ने बयान दिया उससे कहीं ना कहीं उनको निराशा हाथ लगी है और उससे जो है समाज में उनका भी जवाब देना मुश्किल हो रहा है और इसी की वजह से उन्होंने जो है दुखी होकर पार्टी से इस्तीफा देने का मन बनाया है।
जी बिल्कुल, अब इस्तीफे को लेकर लगातार दौर जारी है। और संदीप ये बताइए कि इस्तीफा देने के साथ साथ और कौन-कौन से नेता हैं जो सामने आ सकते हैं इस्तीफा देने को लेकर, क्योंकि योगी आदित्यनाथ के इस बयान से काफी सारे लोगों को, स्पेशली भाजपा पार्टी के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को काफी ठेस पहुंची है और इससे भाजपा पार्टी को कितना असर होने वाला है, कितना नुकसान का सामना करना पड़ेगा, और क्योंकि अब राजस्थान चुनाव भी पास में आ गए हैं तो राजस्थान के चुनाव पर इसका कितना खतरनाक असर साबित हो सकता है।
जी, साफ तौर पर मैं बताना चाहूँगा कि जब योगी आदित्यनाथ ने बयान दिया था तो उसके दौरान तो ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला था अल्पसंख्यक समुदाय में, लेकिन मतदान होने के बाद कहीं ना कहीं ये कार्यकर्ताओं के मन में इसको लेकर नाराज़गी ज़रूर थी, लेकिन इतने लंबे टमे लंबे समय से वो जो है पार्टी में कार्य काम कर रहे थे तो उसको लेकर कहीं ना कहीं उनके अंदर एक ईमानदारी का जज्बा था और उसी को लेकर उन्होंने इस जो चुनाव से पहले यानी मतदान से पहले इस्तीफा न देते हुए उन्होंने संगठन के यानी पार्टी के हित में काम करना उचित समझा और उसके बाद जब मतदान शांतिपूर्ण तरीके से निपट गए उसके बाद उन्होंने इस्तीफा देकर अपनी नाराजगी जाहिर की। यानी साफ तौर पर एक तरफ तो उन्होंने अपने पार्टी का फर्ज भी निभाया और दूसरी तरफ जो उनकी नाराजगी है उसको भी व्यक्त की है। कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में और भी इस्तीफे की बाढ़ देखने को मिल सकती है और भी पदाधिकारी सामने आ सकते हैं। यहाँ यहाँ indore की बात की जाए तो indore के जो है अल्पसंख्यक युवा, अल्पसंख्यक मोर्चा के जो प्रदेश उपाध्यक्ष हैं उन नासिर शाह, उन्होंने ये बात स्वीकार की है कि योगी आदित्यनाथ के बयान से जो है उनके समुदाय में जो है नाराज़गी देखने को मिल रही है। कहीं ना कहीं उन्होंने ये भी बात कही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और आला कमान ने विकास के मुद्दे पर जब चुनाव लड़ने की बात की थी तो फिर हिंदू मुस्लिम पर किस तरीके की राजनीति होने लगी, इस, ये जो बयान है इस तरह का, ये कहीं ना कहीं पार्टी को नुकसान का सामना करना पड़ा। और उन्होंने ये बात भी स्वीकार की है कि इस नाराज़गी की वजह से भाजपा को चुनाव में भी नुकसान का सामना करना और वोटों के प्रतिशत में भी फ़र्क देखने को मिला था। यानी साफ तौर पर यह जो बयान था, भले ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कांग्रेस को निशाने पर लेते हुए इस बयान को दिया हो, लेकिन इसके साइड इफेक्ट जो है indore में देखने को मिले पूरी तरीके से, और जो अब साइड इफेक्ट हैं वो खुलकर भी सामने आ रहे हैं और पार्टी से लगातार जो नतीजे आने से पहले ही इस्तीफों की झड़ी लग गई है। आने वाले दिनों में और भी आशंका जताई जा रही है कि indore सहित भोपाल, gwalior और भी कई जगह पर से जो है लगातार अल्पसंख्यक जो पदाधिकारी है उनके इस्तीफे सामने आ सकते हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं बात की जाए राजस्थान चुनाव की, तो राजस्थान चुनाव पर भी इस सीएम योगी आदित्यनाथ के बयान का असर देखने को मिल सकता है और वहां पर जो है कांग्रेस इस बयान को लेकर इस बयान को भुनाने में राजस्थान में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी छोड़ेगी। तो साफ तौर पर यहाँ पर जो कुल मिलाकर जो नतीजा सामने आ रहा है वो यही है कि सीएम योगी आदित्यनाथ के बयान की वजह से कहीं ना कहीं अल्पसंख्यक जो मोर्चा है उसको नाराज़गी है और उसे निराशा है, और यही वजह है कि इस बयान की वजह से उन्होंने जो पार्टी से किनारा कर लिया है और अब वो जो अपनी बात को है वो आला कमान तक पहुंचाना चाहते हैं।
जी बिल्कुल, अभी अयोध्या का सिलसिला थमा ही नहीं था, क्योंकि काफी जो देश की जनता है वो भाजपा से अयोध्या के राम मंदिर के मुद्दे को लेकर नाराज थी, क्योंकि जब केंद्र में भाजपा की सरकार है, राज्य में भाजपा की सरकार है, तो अयोध्या का राम मंदिर क्यों नहीं बन पा रहा है। और इसी मुद्दे को लेकर पूरी देश की जनता जो है वो भाजपा पर लगातार निशाना साध रही थी। और अभी इसी बीच योगी आदित्यनाथ का ये अली और बजरंग बली पर टिप्पणी करना भाजपा को बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। और वहीं राजस्थान चुनाव अभी समीप है और देखा जाता है कि जब एक पार्टी से कोई बयान आता है तो दूसरी पार्टी, अब जब भाजपा से ऐसा बयान सामने आया है तो कांग्रेस कार्यकर्ता और जो कांग्रेस पार्टी है वो लगातार भाजपा पर निशाना साधना उसका लाजमी है। और अब इसका असर राजस्थान के चुनाव पर कितना पड़ता है और भाजपा पार्टी पर को इसका कितना खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, ये देखने वाली बात होगी। लगातार ताजा तरीन खबरों के लिए हम बने रहेंगे आपके साथ, देखते रहे MP News. नमस्कार।